नमस्ते स्टूडेंट्स, paathshala pandit में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ayus bhattacharya। आज हम देखेंगे कि eigen values and eigen vectors क्या होते हैं। ओके, टॉपिक लिख देते पहले, eigen values and eigen eigen vectors. Okay, तो देखो इसमें eigen values and eigen vectors, मतलब इसका डेफिनेशन पहले अच्छे से लिख देता हूँ तो फिर आपको समझ में आ जाएगा। Let A be a matrix of B a matrix of order n cross n, a non-zero vector, a non-zero vector x is called as an eigenvector, is called as an eigenvector. वैसे इसका प्रोनाउंसिएशन आइगन है या आइजन मुझे नहीं पता, पर मैं इसे आइगन ही बुलाऊंगा। Eigen vector of A, of A, if there is a real number, if there is a real number, if there is a real number lambda, lambda such that ax is equals to lambda x, then तो ठीक है, मतलब x is called as an eigenvector ये तो पता चल गया, then lambda is called eigenvalue, okay, eigenvalue, okay. तो अब एक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन से ही ये सब चीज़ें हमें समझ में आती हैं। क्वेश्चन ये है कि A is equals to 4 2 3 4 2 3 minus 1 1 minus 3 minus 1 1 minus 3 and 2 4 9, okay, 2 4 9, okay. तो A ये है। Similarly U is equals to minus 2 1 0 minus 2 1 0, V is equals to Minus three zero one, minus three zero one. Are U and V eigen vectors of A, ये है question. Are U and V eigen vectors of A, ये है क्वेश्चन। तो कैसे करें इसे सॉल्व? बहुत सिंपल तरीका है, ठीक है, बहुत सिंपल तरीका है। अगर u उसका Eigen vector है तो फिर हमें ए यू करना पड़ेगा, करेक्ट। U अगर ए का Eigen vector है तो हमें ए यू करना पड़ेगा इसे। तो ए यू करने के बाद क्या आ रहा है कि four two three minus one one minus three two four nine के साथ u मल्टीप्लाई कर देते हैं, विच विल फॉर्म क्या आएगा, minus eight plus two which is minus six minus six minus plus two plus one three minus four plus four zero, ये आएगा। ये इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि three times of minus six one zero, correct, ये है इसका मतलब। So therefore A U is equal to three U, क्योंकि यू का ही एक ये है माइनस सिक्स नहीं, सॉरी इधर आएगा माइनस टू, माइनस टू, तो A U is equal to three U आ रहा है। Therefore U is an eigen vector with eigen value three. Okay, U is an eigen vector with eigen value three. इस अगर ऐसा पॉसिबल है तो ही ये u एक Eigen vector होगा। और अच्छे से देख सकते हैं कि ये एक नॉन ज़ीरो वेक्टर है, क्योंकि नॉन ज़ीरो चाहिए ना हमें, नॉन ज़ीरो चाहिए, तो इसलिए u एक Eigen vector कह सकते हैं। और जो लैम्बडा निकला हमारे हाथ में थ्री, वो एक Eigen value है। सिमिलरली हम अभी v का भी चेक कर सकते हैं। तो एक काम कीजिए, v का आप चेक कीजिए, ठीक है, v का आप चेक कीजिए और comment section में पोस्ट कर दीजिए कि वो एक Eigen vector है या नहीं, और अगर है तो फिर उसका Eigen value क्या होगा। ओके, तो आप पोस्ट कर दीजिए, अगर सही निकले तो मैं उसे आ, मतलब लिख दूंगा कि करेक्ट है। ओके, तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए थैंक यू वेरी मच।